Welcome to ITI mechanical Guru. Friends, जैसा कि हमारी क्लासेस चल रही हैं उसी का ये नेक्स्ट वीडियो है, तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, टेप एक कटिंग टूल है, इसके प्रयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है। ऑप्शन है सिंगल स्टार्ट थ्रेड काटी जाती है, अंदरूनी चूड़ियाँ काटने के लिए, बाहरी चूड़ियाँ काटने के लिए और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अंदरूनी चूड़ियाँ काटने के लिए टेप का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेप खालिस्तान का बनाया जाता है। ऑप्शन है cast steel, stainless steel, high speed steel और माइल्ड स्टील। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा high speed steel. High speed steel के टेप बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, taper tap की छः से दस चूड़ियाँ आगे से चैम्फर होती हैं जिनका टेपर लीड कोण खालिस्तान होता है। ऑप्शन है दस डिग्री, चार डिग्री, बीस डिग्री और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चार डिग्री। taper tap की जो छः से दस चूड़ियाँ आगे की चैम्फर होती हैं उनका जो लीड कोण होता है वो चार डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, intermediate tap की खालिस्तान चूड़ियाँ आगे से चैम्फर होती हैं। ऑप्शन है दो से तीन, चार से छः, छः से आठ और कोई भी चूड़ी टेम्पर चैम्फर नहीं होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चार से छः चूड़ियाँ आगे से चैम्फर होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, intermediate tap की टेपर लीड का कोण खालिस्तान होता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है बीस डिग्री, चार डिग्री, दस डिग्री और दो डिग्री। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, botming tap का प्रयोग करते हैं ब्लाइंड सुराख की टेपिंग के लिए, आर पार सुराख के लिए, ढलाई किए सुराख के लिए और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ब्लाइंड सुराख की टेपिंग के लिए botming tap का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस टेप का प्रयोग खाली स्थान में करते हैं। ऑप्शन है गैस कंटेनर में जहां गैस निकलने का डर होता है, पाइपों में, रिंगेज और उपरोक्त सभी में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गैस कंटेनर में जहां गैस निकलने का डर होता है वहां पर गैस टेप का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मास्टर टेप अधिक शुद्ध साइज में होता है, इसका प्रयोग करते हैं। ऑप्शन है स्क्रूपिच गेज में, रिंग गेज में, थ्रेड प्लग गेज में और उपरोक्त सभी में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा रिंग गेज में। रिंग गेज में मास्टर टेप का प्रयोग करते हैं क्योंकि यह अधिक शुद्ध साइज में बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेप को टेप होल से बाहर निकालने के लिए ऑप्शन है सीधा क्लॉकवाइज घुमाया जाता है, पीछे एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाता है, उपरोक्त में से कोई भी और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पीछे एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीट्रिक प्रणाली में टेप सा, ड्रिल साइज ज्ञात करने का सूत्र है। ऑप्शन है टेप साइज माइनस एक दशमलव दो दो मल्टीप्लाई बाय पिच और tape size minus single depth, tape size minus एक दशमलव दो दो और टेप साइज माइनस पिच। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टेप साइज माइनस एक दशमलव दो दो मल्टीप्लाई बाय टेच पिच। ये टेप ड्रिल साइज ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थंब रूल के अनुसार मीट्रिक प्रणाली में टेप साइज ड्रिल ज्ञात करने का सूत्र है। ऑप्शन है टेप साइज गुणित जीरो दशमलव सात, टेप साइज गुणित जीरो दशमलव आठ, टेप साइज गुणित जीरो दशमलव सात पाँच और टेप साइज गुणा जीरो दशमलव आठ पाँच। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा टेप साइज गुणा जीरो दशमलव आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश प्रणाली में सामान्यतः टेप साइज ड्रिल ज्ञात करने का सूत्र है। ऑप्शन है टेप साइज गुणा पाँच बटा आठ माइनस एक बटा सोलह इंच, टेप साइज माइनस पाँच बटा आठ गुणा एक बटा सोलह इंच, टेप साइज माइनस सात बटा आठ गुणा एक बटा बत्तीस इंच और tape size minus tape size multiply by सात बटा आठ गुणा एक बटा बत्तीस इंच। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा टेप साइज गुणा सात बटा आठ गुणा एक बटा बत्तीस इंच। ये हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश प्रणाली में टेप साइज ड्रिल निकालने का सूत्र है, यानी टेप ड्रिल साइज है पूछा गया है यहाँ पर, ब्रिटिश प्रणाली में पूछा गया है यहाँ पर। तो ऑप्शन है टेप साइज माइनस एक दशमलव दो आठ upon pitch, tape size minus एक दशमलव छः चार upon pitch, tape size minus एक दशमलव दो आठ upon number of T P I और टेप साइज माइनस एक दशमलव दो आठ गुणा नंबर ऑफ टी पी आई। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टेप साइज एक माइनस एक दशमलव दो आठ upon N T P I. Next question है, किसी पार्ट की गहरी सतह में बने सुराख की टेपिंग करने के लिए खालिस्तान टेप हैंडल प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है solid tape handle, T type tape handle, adjustable tape handle और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा एडजस्टेबल टेप हैंडल हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि टेप जॉब की सतह से ऊपर टूट जाए तो उसे निकाला जाता है। ऑप्शन है छेनी द्वारा, पेंचकस द्वारा, पंच व हैमर द्वारा और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा पंच व हैमर द्वारा, क्योंकि जब भी जॉब की सतह पर टेप टूट जाता है तो उसे पंच व हैमर द्वारा ठोक कर निकाल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टड एक्सट्रैक्टर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है स्टड को घुमाने के लिए, टूटे बोल्ट या स्टड को बाहर निकालने के लिए, टूटे टेप को बाहर निकालने के लिए और उपरोक्त में से सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टूटे बोल्ट या स्टड को बाहर निकालने के लिए स्टड एक्सट्रैक्टर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टड एक्सट्रैक्टर में चूड़ी कटी होती है। ऑप्शन है राइट हैंड चूड़ी, उल्टी चूड़ी, उपरोक्त दोनों और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा उल्टी चूड़ी या लेफ्ट हैंड चूड़ी स्टड एक्सट्रैक्टर में कटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, die द्वारा चूड़ी काटने के लिए रॉड का व्यास रखा जाता है। ऑप्शन है चूड़ी के व्यास के बराबर, चूड़ी के व्यास से अधिक, चूड़ी का व्यास माइनस पिच बटा दस और चूड़ी का व्यास माइनस दो गुणा गहराई। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चूड़ी का व्यास माइनस पिच बटा दस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, pipe die का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है रॉड पर चूड़ी काटने के लिए, अंदरूनी चूड़ी काटने के लिए, पाइप पर चूड़ी काटने के लिए और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पाइप पर चूड़ी काटने के लिए pipe die का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टड एक्सट्रैक्टर को घुमाया जाता है। ऑप्शन है एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, उपरोक्त दोनों और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि इसमें लेफ्ट हैंड चूड़ी कटी होती है इसलिए इसे एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्लिट die स्टॉक स्क्रू प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है die को पकड़ने के लिए, स्लॉट को सामने रखकर कसने से die को कुछ साइज बढ़ जाता है, उपरोक्त दोनों और उपरोक्त में दोनों में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त दोनों, यानी die को पकड़ने के लिए और स्लॉट को सामने रखकर कसने से die को कुछ साइज बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थंब रूल अनुसार एम ट्वेल्व के लिए टेप ड्रिल साइज होगा। ऑप्शन है आठ दशमलव चार एम एम, नौ एम एम, ग्यारह एम एम और नौ दशमलव छः एम एम। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नौ दशमलव छः एम एम, छः ज़ीरो एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बटा दो इंच बी एस डब्ल्यू के लिए टेप साइज ड्रिल होगा। ऑप्शन है पच्चीस बटा चौंसठ इंच, तेरह बटा बत्तीस इंच, तीन बटा आठ इंच और सत्ताईस बटा चौंसठ इंच। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तेरह बटा बत्तीस इंच, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय एक दशमलव सात पाँच के लिए ब्लैंक साइज होगा। ऑप्शन है ग्यारह दशमलव आठ दो पाँच एम एम, ग्यारह दशमलव पाँच जीरो एम एम, ग्यारह दशमलव ग्यारह एम एम और ग्यारह दशमलव तीन जीरो एम एम। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ग्यारह दशमलव आठ दो पाँच एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, botming tap में टीप टेपर लीड का कोण खालिस्तान डिग्री होता है। ऑप्शन है चार डिग्री, दस डिग्री, बीस डिग्री और पंद्रह डिग्री। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा बीस डिग्री। बीस डिग्री botming tap की जो टेपर लीड होती है उसका कोण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेपर में कटिंग एज के ठीक पीछे का भाग होता है। ऑप्शन है फ्लूट, लैंड, क्लियरेंस और होल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा होल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, botming tap की सेंक पर खाली स्थान रिंग होते हैं। ऑप्शन है एक, दो, तीन, चार। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा तीन। botming tap की जो सेंक होती है उस पर तीन रिंग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लूट्स फ्लूटलेस टेप का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है आम साधारण चूड़ी काटने के लिए, नर्म धातुओं में चूड़ी काटने के लिए, सुराख एवं चूड़ी बनाने के लिए और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नर्म धातुओं में चूड़ी काटने के लिए फ्लूटलेस टेप का प्रयोग किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है, B A tape B A tape set मिलते हैं। ऑप्शन है इंच साइज में, मिलीमीटर साइज में, नंबर साइज में, जीरो से दस या जीरो से पच्चीस नंबर और उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नंबर साइज में। जो बी ए टैप के सेट होते हैं वो नंबर साइज में पाए जाते हैं, जीरो से दस या जीरो से पच्चीस नंबर में। यहाँ पर हमारे टेप से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और जिसकी भी इस वीडियो से हेल्प हो सकती है उसे शेयर कीजिए। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।